नमस्कार आप सभी दश्टकों का बहुत-बहुत स्वागत मैं हूँ मनीश कुमार ज्या जारखंड अपडेट लेकर मैं आपके सामने उपस्तित हो लोग सभाचुनाओं दोहजार चोबीस लगातार सुर्ख्यों में रहा और हम लोग अब इंतिजार कर रहे हैं चुनाओ परिनाम का उत्तर भारत में ज्यारखंड एक महतोपुन राजे रहा है हिंदी भासी राजियों का अगर बात करें उत्तर परदेश बिहार और ज्यारखंड इनकी महतोपुन भूमिका रहती है और दिल्ली की सत्ता यहां से होक पर गुजरती है लगातार यह कहा जाता है साथ फेज में चुनाव संपन्न हो गया और अभी एकजिट पोल भी लगातार क्या बता रहे हैं एंडिये का बढ़त बता रहा है रविश कुमार ने बहुत अच्छी बात कही कि एकजिट पोल जो लोग दे रहें उसका आधार क् आधार ही तथ्यों पर हम विश्वास क्यों करें उन्होंने जिस पाहलू को छुआ है जेके 24-7 उनसे सहमत है क्योंकि हम लोगों ने पिछले दो मेहने में जो परिश्रम करके पाया है उसका निश्कर्स मैं आप लोगों के सामने रखने जा रहा हूं इससे किलियर हो का फिगर कि जहरखंड की स्थितिक क्या है चुकि मैं जहरखंड देख रहा हूं नविन सर के साथ लगातार पशिना भाया हम लोगोंने हमारी पूरीटी परतियेक लोग सभाशीट पर गई गाउं में गई शिर्फ शहर में हम लोग नहीं गए और वहां जाकर शमीकरन को सम पजने का प्रियास किया समान्यत आप देखेंगे यदि कोई व्यक्ति किसी धर्म विशेष के यहां है तो यहीं समझते हैं कि यहां के लोग जाड़कर इस पर बूट दिये वो जीत रहे हैं जब आप दूसरी और जाएंगे तो वहां आपको नजर आएगा कि नोने भी जा च्छेत्र चुकि जिला से इसमें मतलब रहता नहीं है एक जिला दूसरे जिला में चला जाता है कि जब जब आप जब आप जब आप दूसरे जगह जाएंगे तो आप यह पाएंगे कि जो समीकरन बनता है वो पूरे छेत्र पर बनता है उधारन के लिए आप राची को ले लें तो जो समान्यत्ता लोग रहते हैं वो राची आते हैं राची के आसपास के लोगों से पूछते हैं और चले जाते हैं जबकि ग्रामिंग छेत्र में भी मंदाता निवास करते हैं और उसकी भी आम भूमिका रहते हैं तो समीकरन जब हम लोग बनाना शुरू किये निकालना शुरू किये तो हमें पता चला कि जो एगजिटफोल अभी है वास्तव में वह एगजिटफोल परिनाम में परिवर्थ इतनी यह होने जा रहा है आपको याद होगा अटल बिहारी बाज पर इस समय चुनाव लड़ रहे थे यह जो कहें दूसरीट के बाद आगे बढ़े थे तुन्हों ने फर्मुला दिया था कि हमारा काम इतना शांती पूर्वग हो कि इसका जो परिणाम आए वो शोर मचाते हुए ग्रामी इलाके में जब आप जाएंगे तो वहां आपको इस वार जारखंड में कॉंग्रेस जारखंड मुक्ति मोर्चा मासस राजद यह सभी मजबूत नजर आयेंगे इसको इंडिया गटबंधन आपका सकते हैं तो इंडिया गटबंधन के प्रत्यासी मजबूत नजर जबकि शहरी छेत्र में जो अमोमन होता है भारत्य जन्ता पार्टी के प्रत्यासी मजबूत नज़राए क्योंकि वहां शहरी मतदाता लगातार भारत्य जन्ता पार्टी को सपोर्ट करते नज़राएं 14 लोग समासीट का जब आप तुलना करेंगे तापको पता चलेगा इस सबका समिकरन अलग-अलग है कहीं मुस्लिम मतदाता फेक्टर है कहीं बोट कालने की राजनिती हो रही है कहीं गलत पर त्यासी का दूस परिनाम पार्टी को भुगतना पड़ेगा जो जन्ता की आवाज है जो हम लोगों ने सर्वे किया तो अलग-अलग जगह पर आप अलग-अलग चीजी देखेंगे हम एक-एक करम स्ट्रीट पर हम चर्चा करते हैं और आपको बताते हैं जिदने कर समिकरन क्या रहा है सबसे पहले हम राज महल पर जाते हैं जहां मोजुदा संशद हैं कुमार हासDI इनके खिलाफ लोभी हमरम खडा हुए और उन्होंने लगतार परियास किया बोला जाए और उन्होंने बोला भी किंहोंने काम नहीं किया लेकिन प्रभाविन का चेत्र में देखा नहीं गया जिसकी लोगों को उमीद थी यानि उमीद पर ये खरा नहीं उतर पाए तो वहां से बिजय कुमार हास्ता की इस्तिती मज़बूर न जरा रहे है चलें आप दुमका दुमका की इस्तिती थोड़ी सी अलग है इसे जब आप बारिकी से समझेंगे चुकि कल वहां मतदान था और हमारी पूरी ठीम दुमका छेत्र भ्रह्मन में थी शहरी छेत्र में यूँ कहें कि जहां आदिवाशी को छोड़कर हिंदू मत दाता थे उन्होंने तो भात्य जंता पार्टी के पक्ष में बूठ किया है और जार के किया है क्योंकि एक गाउं होता है जब आप जाएंगे शहर में तो खर बढ़ता हो पाएगी क्योंकि वहां एक जो फ्लैट वाले हैं दूसरे फ्लैट वाले से कुछ साजा नहीं करते हैं फिर भी समझ में आया कि वहां 60 परसेंट भारतिय जंता पार्टी को मिला है मौजुदा सांसर वहां सुनील सोरेन है यह बड़ा सक्टर है सुनील सोरेन ने मुक्ति मुर्चा के संस्थापक सिबू सोरेन को हराया समझ लिजे उनका कद कितना था किस तरह से बड़ा था उन्हें हराया इस बार भारतिय जंता पार्टी ने सुनील सोरेन का टिकट कट दिया उनका जब टिकट कटा तो अनेक ऐसे उनके जो समर्थक थे जो लगातार वो नाराज हो गए उमीद थी किस बार टिकट भारतिय जंता पार्टी सुनें मिलेगी और वो जीत कराएंगे ऐसा हुआ नहीं तो उनके समर्थक नाराज नजर आए बहले ही सुनील सोरेन ने यह कहा कि पार्टी सर्वोपरी है हमारे ऐसा जो सधारन कार्य करता है उन्हें कर दिया जो तमाम बाते हैं परन्तो नाराजगी कहीं न आए थी दूसरी और आप जब चलेंगे तो सीता सोरेन चुकि यह सोरेन परिबार दुर्गा सोरेन की पतनी जरकन मुक्ति मुर्चाक्शन स्थाप अपनके बड़ी बहु है इनके आने से ऐसा भारते जंता पार्टी का रेशियो है यहनि एत्ती परसेंट अगर आप परसेंट में जाएंगे तो नलीन सोरेन की और मतदाता बोट करते नज़राए शहरी ग्रामीन दोना मिलाकर गोटना में चलते हैं निशिकांत दूबे यह दिगज सांसदर हैं भारते जंता पार्टी को इन पर नाज है और लगातार चर्चा भी होता है कि अगर वहाँ अबाई अड़ा और एम्स दोनों देन है ते इनका देन है परन्तु वहाँ थोड़ा सा समीकरन बदलता नज़रागा पंडा समाज जो दिवघर में है वो नाराज नज़राए और उन्होंने अभिशेक नंदन जहा को खड़ा क जो वहां के स्तिती समझाई ग्राउंड पर पंडा समाज ने इन्हें निवंत्रन दिया कि आप चुनाव लड़े और यह चुनाव लड़े तो यहीं पंडा समाज कट जाते हैं और जिस तरह से आदिवासी पूरे जहरखंड में कलपना सोरेंजब से कमान समाली हैं तो इस्तिती काटे की टकर वाली है उट की सकर्वत बैठे यह कहना मुस्किल है चत्रा में आते हैं तो मोजुदा संसद वहां सोरिल सिंग है वहां काली चरन सिंग को बिजेपी नेटिक कर दिया है चुकि जो चर्चा हो रही थी जिसका बिरोध भारते जंता पाटी को पूरे पर अंदाज किया धनबाद और चत्रा दो सीट पर लोगों को अनुमान था कि देंगे लेकिन दिया नहीं वहां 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 मत दाता बचे हैं जिसके चलते वहां भारी काली चरन सिंग नजर आ रहे हैं जबकि कॉंग्रेस के भी के अंत्रिपाठे कहें कम जोर नजर नहीं परन्तु थोड़ा सा वह पीछे इसलिए नजर आ रहे हैं क्योंकि मुदी जो शक्टर था वहां हावी था और आप कमवेस देखेंगे जरकंड में जो सीट आ रहा है वो मोदी जी के नाम पर आ रहा है अस्थानिया संसत से या तो जो बरतमान संसत हैं उनसे लोग नाराज ह हैं और यदि कोई नए कंडिडेट हैं तो लोग उन पर भरोसा नहीं किये हैं भरोसा किये हैं मोदी जी पर इसलिए मोदी जी का पलड़ावारी है आने वाले समय में आप देखेंगे लोग मोदी जी को ही वोड़ दी हैं के लिए रहो जाएगा एक महतपुन सीट है गरीड में आएंगे यहां मोजुदा शांसद हैं चंदरपरकास चोधरी मैंने सुर्वाति दोर में इस पर चर्चा किया था कि चंदरपरकास चोधरी के बारे में आस्थानी हो जानी कि जो वोटर है उनका काना है कि 5 साल में मैंने उनका दर्शन नहीं किया चंदरपरकास चोधरी ग्रेडी का सांसद मोधी कोडर्मा का सांसद मोधी तो थोड़ा सब परभाव पड़ा है परन्तों मतुरा परसाद महतो जो इंडिया गटबंदन के जारकन मुक्ति मुर्चा से चुनाओर रहें उनकी स्थिति काफी मजबूत मानी जाती है अगर आप चलेंगे टुंडी में टुंडी में उनकी स्थिति मजबूत है वहां के भी धायक हैं बागमारा आएंगे तो बागमारा में स्वेंग उनका घर है जाती समीकरन भी उन पर बैठता है और अंत में जो चंपई सोरेन वहां आये थे और यादब बोट थे वहां रोहित यादब हैं उन्होंने संगठ अगर जैराम महतो को अधिक बोट मिला तो समझ लेगी चंदर परकास चोदरी को हराने में उनकी भूमिका रही है युवा उनके साथ हैं लगातार युवा उनके साथ संगर्स कर रहे हैं उन्होंने अस्थानिया मुद्दा पर बात किया और बहुत जल्द वह प्रकास में और उन्होंने एक मजबूत इस्तिती अपनी बनाई है ग्रीडी चेतर में परन्तु उतना इस्तिती मजबूत उनकी नहीं हुई एक वो अभी वीनर कहे जाए परन्तु देखना होगा जनता है कमोबेस हम लोग आकरन लगा सकते हैं जो सटिक आकलन है वो मैं देने का प्रिय सने करiasm करता है कि मुसलीम के बाद कोई सबसे अधिक जन शिंख्याम धनबाद में है तो वह राजपूत तो सबसे अधिक जन संग्याम मुसलीम कॉउस्ध के साथ राजपूत कुखी पूरे देश में नाराज़ चल रहे हैं जो मैंने बताया तो वो कॉउस के साथ कूकि मुकदमा दर्ज है कुछ में सजायता भी है सर्जुराय ने जिस तरह से लगा तार बेटिंग की तो इसका भी कहीं न कहीं नुकसान उनको सहना पड़ा है धनबाद में और जो कलपना सोरेन की जो एक फरमान थी कि आदिवासी एक जूट होकर इंडिया गटबंधन के पक्ष म में मतदान करें तो 80% से 90% के बीच में जो आदिवासी हैं वो अनुपमा सिंग के साथ हैं इसलिए इनकी स्थिति मजबूत नजरी यहां मानी जा रही है इसमें एक फरक्टर और रहा है कि जैराम महतो कि जो जहां एकलाक अंसारी उनके पर जैसी थे उन्होंने भी अच्छ इसलिए थे यहां रावानी जी उन्होंने भी जो बोट काटा है वह भी लगवगी जीपी का ही बोट पहली माना जाता था पिछले बार उन्होंने समर्थन कर दिया था तो इसकिती आप समझ रहे हैं कि भारते जिनता पार्टी को दोहरा जटका में लगा है एक जैराम महतो और दूसरा रावाने जी इसको दोनों सब्सक्राइब सलबना पार्टी की वर संजय जो जहां उन्हें ही तैकरद दिया गया जहां से जो संसद है यह उन्हें पुना टिक electro ट दिया गया तो उसमें ज़्यादा की परिशानी लेकिन जहां एकस्पेरिमेंट किया है वहां थोड़े सी परीषानी में नजरा रहे हैं तो जो राची शीथ है उस पर संझेश्थ मजबूत नजरा रहे हैं वह बाती जंक्रणा पाठीके एक मजबूत कंडिडेट हैं लगातार इन्होंने कंपेनिंग की है तो इस्तितिक कमोबेस वहां जो समीर भन्तिक है वो मजबूत हुई है परन्तो अगर आप जीत का समीकरन देखेंगे तो विद्धुत वरन महतो जीतते नजरा रहें भले ही मार्जिन कम हो सिंग भू में आप चले आएगे गीता कोड़ा मद्धुकोड़ा की पत्नी इरहों ने जो बीजेपी जोइन किया कॉंग्रेस को छोड़ कर तो यहां की स्तितिक हुई कि 2019 में जहां मोधी लहर था उस समय भी गीता कोड़ा ने वहां कॉंग्रेस का पर्चम लहराने का काम किया अभी तो इस्तिती कुछ तो अंतर हुआ है और जब उहां गीता कोड़ा जा रही थे उनका विरूद भी हो रहा था तो वहां इनकी इस्तिती थोड़ी सी पतली नजर आ रही है जो कि जो बीजेपी के कैडर है या यूँक है कारीकर्ता है जो लगातार परिश्चरम कर रहे यहां जिसके चलते वहां जो बहां मांजी मजबूत नजर आ रही जितते हुए दिख रहे हैं आप खूटी में चले आए यहां थोड़ा सा समी करने इस बार बदल रहा है अर्जुन मुंडा जो केंदरी मंत्री हैं वहां से चुनाव लड़े हैं लेकिन काली चरन मुंडा क कईिस्ति इस बार मजबूत है आपको पहले भी याद होगा बतोर मुक्य मन्तरी अनेक ऐसे यहां के मुक्य मंतरी रहे हैं तो सुदर्शन भगत बिज़ेपी से हैं और इस बार वहां व्ज़ेपी ने समीरुरां को ख़ड़ा किया है जहां समी करने बदलता न्योपा चीटिंग को उन्होंने चीटिकट नहीं दिया है वहां इस्तिति बदल्दवा नज़रा रहा है सुगदे भगत जो कॉंग्रेस के हैं वह मजबूत नज़रा रहे हैं वहां हलाकि समीकरन वहां बिगाडने के लिए चामरा लिंडा को खड़ा किया गया था और आपको याद हो मुब किया और जिस तरह से कलपना सोरेन ने आदिवासियों को यह समझाया कि हमंत सोरेन को जेल भेजने में भार्दे जनतावाती की अहम भूमिका रही है तो कहीं न कहीं इसका लाव सुगदे भगत को मिलता वहां नज़रा रहे जो कॉंग्रेस के परत्यसी हैं वहां से प अंसत हैं इसलिए उनकी स्थिति वहां मजबूत नज़रा रहे हैं पलामों से जो बीडी राम है वो जित्ते नज़रा रहे हैं आज आईए आप हजारी बाग में अभी का समीकरन यह कह पाना मुस्की लेक भारी कौन अगर सबसे अधिक कांट्य का टकर किसी सीट पर है तो वह है अजारी बाग यह समझेख अजारी बाग बीजेपी का कड़ रहा है परन्तों जिस तरह से जेपी भाई पटेल ने ग्राउंड लेबल पर साइलेंट रूप से काम किया है यह कांटे के टकर में ला दिया चुकि पिछले बार अगर आप ध्यान देंगे तो वहां के ज आप सकते हैं आप पुर्ति वन कौन रहेगा问 यह चुनाव परिणाम ही बताएगा अभी इस बिसे पर कुछ भी कहा पाना मुस्किल है तो ये थी इस्तिति कमों बेस सभी जगह की जो इस्तिति मैंने आपको बताई दूसरे मुद्दे लेकर फिर हम उपस्तित होंगे लगातार आप हमारे साथ बने रहे हैं देखते रहें जेके 24-7 न्यूज का डिजिटल फ्र परियास करेंगे उनका बिचार लेने का परियास करेंगे जो दिल्चस्पी रखते हैं इस चुनावां पिलाल के लिए आप मुझे देजिए नमती नमस्कार